तो यार आज मैं आपको Photo editing के लिए laptop बताऊंगा जो कि बहुत तगड़े होने वाले हैं। अगर आपने photoshop यूज़ करना है, अगर आपने lightroom यूज़ करना है, कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर भी अगर आप यूज़ करना चाहते हो, अगर आपने वीडियो एडिटिंग वगैरह भी करनी है तो आप इन laptop पे कर सकोगे, ईजिली नॉर्मली कर सकोगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बस यार जिसमें मैं आपको एट जी बी रैम बताऊंगा, वैसे तो यार सभी में एट जी बी होगी, उसको अपग्रेड कर लेना, सिक्सटीन जी बी तक आप रख लेना अगर आप रख सकते हो। अगर आप एट जी बी तक ले लेकर जाते हो तब भी आपकी जो वीडियो एडिटिंग है, जो Photo editing है वो नॉर्मली हो जाएगी। अभी बात करते हैं सीधा नंबर फोर की। नंबर फोर की बात करूँ, नंबर फोर पर यार मैंने रखा है एम आई हॉरिजन को। अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले इसके प्राइस रेंज की बात करते हैं कि आपको ये laptop फिफ्टी वन थाउजेंड के बजट में देखने को मिल जाता है। एम आई एक ट्रस्टेड ब्रांड है, टॉप ब्रांड में से आता है, प्लस इसकी बिल्ड क्वालिटी भी आपको तगड़ी मिल जाती है। तो भाई अगर आप एम आई हॉरिजन की ओर जाना चाहते हो आप जा सकते हो। मैं इसके प्लस पॉइंट आपको बता देता हूँ, स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं एंड मैं इसका माइनस पॉइंट भी आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले इसके स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं। तो डिस्प्ले की बात करूँ, आपको fourteen inch full H D plus display देखने को मिल जाती है जो कि एंटी ग्लेयर डिस्प्ले। प्रोसेसर की बात करूँ, इसमें आपको आई फाइव टेंथ जनरेशन के साथ देखने को मिल जाता है। स्टोरेज की बात करूँ, आपको एट जी बी रैम मिल जाती है, प्लस आपको five twelve G B S S D देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ, आपको Nvidia M X three five zero two G B देखने को मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ, आपको विंडो टेन मिल जाती है। बैटरी की बात करूँ, आपको टेन आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ, आपको पचास हज़ार के बजट में एम आई नोटबुक हॉरिजन देखने को मिल जाएगा। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिया एम आई नोटबुक हॉरिजन के। सबसे पहले बात करते हैं इसके प्लस पॉइंट। तो चलो मैंने आपको बता दिया कि आपको बिल्ड क्वालिटी अच्छी मिल जाती है, स्पेसिफिकेशन भी आपको तगड़े मिल जाते हैं। लेकिन अभी इसके माइनस पॉइंट की भी बात कर लेते हैं। माइनस पॉइंट सिर्फ इसका ये देखने को मिलता है कि आपको एट जी बी रैम तो मिल जाती है, लेकिन आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन नहीं मिलता, जो कि सच में एक माइनस पॉइंट आ जाता है। तो उस चीज़ को आप देख लेना, आपको ट्वेल्व जी बी तक भी नहीं मिलता, जो कि सच में एक माइनस पॉइंट है। इन केस अगर आपको फ्यूचर में अपग्रेड करनी पड़ेगी रैम को तो वो आप नहीं कर पाओगे। अभी बात करते हैं कि ये laptop किन लोगों को लेना चाहिए। तो भाई अगर आपने वीडियो एडिटिंग करनी है, Photo editing करनी है, अगर आपने नॉर्मल सेटिंग पे गेमिंग करनी है, या फिर अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, ऑफिस वर्क के लिए चाहिए, स्टूडेंट हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, उसके बाद भी अगर आप एनिमेशन करते हो, ग्राफिक डिजाइन करते हो, कार्टून वगैरह ड्रा करते हो, एंड भाई अगर आपने प्रोग्रामिंग करनी है, कोडिंग करनी है, आप सभी के लिए ये laptop परफेक्ट डील हो सकता है। आप जा सकते हो एम आई नोटबुक हॉरिजन की। और अभी आगे बात करते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री की बात करूँ, नंबर थ्री पर यार मैंने रखा है एसर एस्पायर फाइव को। अगर इस laptop की बात करूँ, इसको यार नंबर थ्री पर रखने का सिर्फ एक रीज़न देखने को मिलता है कि आपको बजट रेंज बहुत सही मिल जाता है। आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड के बजट में एसर एस्पायर फाइव देखने को मिल जाता है। स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग पूरा लोडेड है, कैसे अकॉर्डिंग है, मतलब कैसे लोडेड है ये आपको पता चल जाएगा, because आपको डिज़ाइन लुक वाइज भी बहुत अपर मिल जाता है। उसके बाद एसर ब्रांड है, ये भी ट्रस्टेड ट्रस्टेड ब्रांड है, सॉरी टॉप ब्रांड में से आता है, प्लस इसके भी स्पेसिफिकेशन आपको पूरे लोडेड मिल जाते हैं। मैं ज़्यादा वीडियो लंबी नहीं करना चाहता, मैं आपको सीधा ही इसके स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो डिस्प्ले की बात करूँ, आपको fourteen inch full H D display मिल जाती है, जो कि I P S panel display sixty refresh rate के साथ देखने को मिलेगी। प्रोसेसर की बात करूँ, आपको आई फाइव देखने को मिलेगा टेंथ जनरेशन के साथ। स्टोरेज की बात करूँ, आपको एट जी बी रैम मिल जाती है, एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो सिक्सटीन जी बी तक, प्लस आपको five twelve G B S S D देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ आपको Nvidia G four M X three five zero देखने को मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ आपको विंडो टेन मिल जाती है। बैटरी की बात करूँ आपको एट आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ आपको फोर्टी फाइव थाउजेंड के बजट में एसर एस्पायर फाइव ये स्पेसिफिकेशन के साथ देखने को मिल जाएगा। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया एसर एस्पायर फाइव के भी। ये laptop भी सच में बहुत तगड़ा है। अभी बात करते हैं कि ये laptop किन लोगों को लेना चाहिए। तो भाई अगर आपने वीडियो editing करनी है, Photo editing करनी है, गेमिंग करना चाहते हो, कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहते हो, आप इस laptop की ओर जा सकते हो। प्लस सभी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, अगर आपने चेकआउट करने हैं आप चेकआउट भी कर सकते हो। प्लस भाई मैं और भी आपको laptop के लिंक्स वगैरह प्रोवाइड कर दूंगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार चेकआउट कर लेना, आपके लिए गुड डील होने वाली है, मेरा कोई फायदा नहीं है। अभी आगे बात करते हैं नंबर टू की। नंबर टू की बात करते हैं, लेकिन नंबर टू की बात करने से पहले मैं आपको बता दूं number two and number one को दोनों को कंबाइन कर देते हैं। तो भाई अगर आप फिफ्टीन थाउजेंड पचास हज़ार से अपर बजट आपका अगर हो जाता है तो आप जा सकते हो एसर एस्पायर सेवन के और, या फिर आप जा सकते हो एसर निट्रो फाइव के और। ये दोनों दोनों laptop सॉरी आपको परफेक्ट डील मिल सकते हैं। तो भाई अगर आपको गेमिंग डिज़ाइन नहीं चाहिए, एसर एस्पायर सेवन आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है एंड उसका बजट रेंज भी बहुत सही है। वो laptop आपको फिफ्टी फोर थाउजेंड के बजट तक देखने को मिल जाता है। मैंने लिंक प्रोवाइड किया, आप चेकआउट कर लेना। अगर मैं बात करूँ एसर निट्रो फाइव की, ये laptop आपको फिफ्टी सेवन थाउजेंड के बजट में मिल जाता है। लेकिन अगर आपने वीडियो editing करनी है, गेमिंग करनी है, कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, एसर निट्रो फाइव में आपको रिकमेंड करूंगा। अगर आपने वीडियो editing करनी है, Photo editing करनी है एंड भाई अगर आप गेमिंग करना चाहते हो तो यार अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है एसर निट्रो फाइव पर आप नॉर्मली कर सकते हो। मैं ऐसे नहीं कह रहा कि आप एसर जो एस्पायर सेवन है उस पर नहीं कर सकते, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा। भाई कई बंदे होते हैं जिनको गेमिंग डिज़ाइन नहीं चाहिए होता, अगर आप भी उनमें से आते हो जिनको गेमिंग डिज़ाइन नहीं चाहिए, ऑफिस वर्क के लिए भी चाहिए, तो एसर एस्पायर सेवन जो है वो आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है, आप जा सकते हो। अभी मैं दोनों के मेन स्पेसिफिकेशन की बात आपसे कर लेता हूँ। तो यार एसर एस्पायर सेवन के स्पेसिफिकेशन की बात करूँ, सबसे पहले डिस्प्ले की बात करूँ तो fifteen point six inch full H D plus display मिल जाती है जो कि सिक्सटीन रिफ्रेश रेट के साथ आती है। प्रोसेसर की बातों को आई फाइव नाइन्थ जनरेशन के साथ मिलता है। स्टोरेज की बात करूँ आपको एट जी बी रैम मिल जाती है, अपग्रेड आप कर सकते हो थर्टी टू जी बी तक, प्लस आपको five twelve G B S S D देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ आपको G T X one six five zero four G B मिल जाएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ आपको विंडो टेन मिल जाती है, प्लस आपको फिंगरप्रिंट वगैरह भी देखने को मिल जाता है। बैटरी की बात करूँ आपको सेवन आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूं आपको फिफ्टी फोर थाउजेंड के बजट में एसर एस्पायर सेवन देखने को मिल जाता है। अभी बात करते हैं एसर निट्रो फाइव की। सबसे पहले डिस्प्ले की बात करें तो आपको fifteen point six inch full H D plus I P S panel display मिल जाती है जो कि सिक्सटीन रिफ्रेश रेट के साथ आते हैं। प्रोसेसर की बात करूं आपको इसमें राइजन का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, गेमिंग के लिए परफेक्ट है, वीडियो editing के लिए बहुत ज़्यादा तगड़ा है। A M D Ryzen five देखने को मिलेगा three five five zero H के साथ। स्टोरेज की बात करूँ आपको एट जी बी रैम मिल जाती है, अपग्रेड आप कर सकते हो थर्टी टू जी बी तक, प्लस आपको five twelve G B S S D देखने को मिल जाती है, जो कि एस एस डी का बेनिफिट ये होता है भी अगर आप डाटा वगैरह जल्दी ट्रांसफर करना चाहते हो वो जल्दी हो जाता है एज कंपैरिजन किया जाए एच डी डी के साथ, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ आपको विंडो टेन मिल जाता है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ इसमें भी आपको G T X one six five zero four G B मिल जाता है। बैटरी की बात करूँ आपको सिक्स आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ आपको फिफ्टी सेवन थाउजेंड के बजट में एसर निट्रो फाइव देखने को मिल जाएगा।
तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया है दोनों ही लैपटॉप्स के। अभी बात करते हैं दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। मैं आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ, सब कुछ क्लियर कर दूंगा यार। तो भाई अगर आपका बजट फिफ्टी सेवन थाउजेंड हो जाता है, अगर आपने वीडियो editing करनी है, फोर के वगैरह भी ट्राई करना चाहते हो, आप सभी के लिए परफेक्ट डील हो सकता है एसर निट्रो फाइव। अगर आपको गेमिंग डिज़ाइन नहीं चाहिए, आपके लिए परफेक्ट हो सकता है एसर एस्पायर सेवन, आप उसके और जा सकते हो। एंड अगर आपका बजट भाई पचास हज़ार है, पचास हज़ार से अपर आप नहीं पे कर सकते, तो यार एसर एस्पायर फाइव आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है। आप वीडियो editing भी कर सकते हो, गेमिंग भी कर सकते हो। एंड भाई अगर आपने Photo editing करनी है आप नॉर्मली इजीली कर सकते हो। अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना है आप इन लैपटॉप्स पे कर सकते हो। मैं बता सकता हूँ आपको असूस के laptop भी बता सकता हूँ, लेनोवो के laptop वगैरह भी बता सकता हूँ, लेकिन इस प्राइस रेंज में एसर बहुत ज़्यादा सही कर रहा है। सो that's why मैंने इनके जो बाइंग लिंक भी है जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, आपको चेकआउट करने को मिल जाएंगे। प्लस अगर आपका बजट चालीस हज़ार ना, चालीस हज़ार के बजट रेंज की भी मैंने वीडियो किया है। अगर आपको वीडियो editing के लिए चाहिए, Photo editing के लिए चाहिए, कोई भी काम करना चाहते हो, आप सभी के लिए भी मैंने वीडियो किया, उसको भी चेकआउट कर लेना अगर आपका बजट कम है। एंड अगर आपका बजट साठ हज़ार हो जाता है, सत्तर हज़ार हो जाता है, अस्सी हज़ार हो जाता है या दो लाख तक भी हो जाता है, मैंने उन उस प्राइस रेंज की भी वीडियो किया, मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगी, एक बार चेकआउट कर लेना। बहुत मेहनत से मैं वीडियो करता हूँ। तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खत्म। सो I hope कि मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया, ठीक है। तो मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खत्म। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी यार, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, दोस्तों को भेज देना, दोस्तों के भी दोस्तों को भेज देना, उनको भी कह देना कि चैनल को कर दे सब्सक्राइब, वीडियो को कर दे लाइक करें, Instagram पे कर फॉलो, लिंक वगैरह यार आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, उसको चेकआउट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ। Thank you.